ये निमस्कार दोस्तों मेरा नाम है रूहन आप सभी स्वागत है एक नई वीडियो में दोस्तों अगर आप Instagram यूजरेंड एस में जो आप Instagram के उपर Content creation करते हैं Content को पोश्ट करते हैं रिजिस अप्रोड करते हैं तो आपने जो एक टम काफ़ दर सुने होगी जो यहां पे आप सभी को बता दें जाता हूं कि यह वीडियो complete shadow band के उपर है आपको जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी इस वीडियो के बाद shadow band से यहां फिर कोई भी कोशन भी नहीं होगा अब बात करते हैं आप सबसे पहली चीज़ शैडोबन क्या है आप shadow band से इंस्टाग्राम पे नहीं होता है यह हर एक internet के platform पे होता है चाहिए वो YouTube हो, ट्येटर हो, Instagram हो, Facebook हो shadow band का मतलब यह होता है कि आपकी reach को जो है कहीं नहीं के restrict कर दिया जाता है फिर less reach आपको मिलती है and it doesn't mean कि आपका account जो है आपका content ब्लॉग कर दिया गया या फिर आपका account ब्लॉग कर दिया गया Instagram पे shadow band equals to less reach yes guys, अब Instagram पे less reach का बाती है जब आप जो है कोई भी inappropriate content या फिर photo, video, reels पोस्ट करती है and इसका मतलब यह है कि हाँ पे कोई भी ऐसा content या फिर आप कह सकतो कोई भी post जो Instagram के guidelines या फिर communities के against है उसको आप अगर post करते हैं तो वहाँ पे जो आपको shadow band हो सकता है बहुत साथ लोग बोलते हैं कि यार मेरे account shadow band हो गया फिर लोग जो है Instagram support team से बात करते हैं और काफी बार mail भी करते हैं लेकिन मैं आप सभी को बता दो Instagram इस पे ये कहते है shadow band जैसा कुछ करता ही नहीं है yes guys Instagram ने सिंपल से इसके उपर ये कहए Instagram के head ने उन्होंने ये कहए कि यहाँ पे Instagram पे जो भी आप content post कर रहे हो अगर वो जो है audience को पसंद नहीं आ रहा और फिर आप कह सकते हो जो audience तक नहीं पहुच रहा जो audience को अच्छा नहीं लग रहा तो obviously Instagram उसको जो है push नहीं करेगा या फिर वो लोगों में पसंद नहीं आएगा तो automatically उसकी reach जो है down हो जाएगा तो Instagram ऐसे नहीं करता आपके account को shadow ban कर देता है अब मैं एक्चुली बात करता हूँ अगर आपका account जो है shadow ban हो चुक है तो आपको जो उसको कैसे fix करना है और कैसे overcome करना उसे लेकिन यहाँ पे Instagram आपको एक transparency tool देता है feature देता है जो Instagram application में ही है जो आपको नहीं पता हो आपको ज चैक करना है कि आपका account shadow ban है या फिर अगर आपको चैक करना है कि आपका account या फिर कोई भी ऐसा content or guidelines को तो वहाँ पे आपको क्या करना है आपको जाने Instagram के उपर एंड आपको settings पर जाने account पे यहाँ पर आपको account status के option पर जाने जैसी आप इस रहेंगे तो आप देख सकतो इस अपील कर सकतो या फिर आगे review के लिए submit कर सकतो अगर Instagram टीम को इसमें कुछ गलत नहीं दिखता तो वहाँ पे उसको set कर दे जाएगा और वापिस आपका active हो जाएगा बट अगर आपका कुछ भी ऐसा content होगा तो वहाँ पे आपका content रिमूफ कर दिया जाएगा तो यह सकतो इसको deactivate कर सकतो यह मैं अपनी person experience से बता रहाँ कोई ऐसा जो है कहीं भी नहीं बोला Instagram ने तो यहाँ पर आपका कुछ time period के लिए pause हो जाओगे और उसके बाद जो एक अच्छे टाइप में एक new version से content creation करोगे तो आप जो है इस तरीके से कर सकतो नहीं तरीके content create करो जो आपको बीच में अच्छा लगे और हाँ पिछ आपको अच्छी व्यूस और लाइक बिलेंगे यह फूरी वीडियो थी शैडव एंस्टाग्राम के उपर होप आप सब लोगो समझा योगी तो आप लोग बतना कैसे लिए वीडियो को में स्ट्रेक्शन में एता था वीडि लाइक दिसक्राइब को सब्सक्राइब के दरा है ऐसी वीडियो से आप श्याप लात रहता हूं मिलता हूं नीए वीडियो से ले बाइब अश्कार जाहिंद वन्दे मात्राम